दोस्तों क्या है Fast Startup विज्टों पर fast startup क्या होता है इस विडीम देखेंगे इसका details fast startup मतलब जब आप shut down करते हैं आपका system को तो आपको जो computer है यहाँ पर normal shut down नहीं होता, fast startup के अंदर आपको mater system को hibernate state पर वोडा जाता है जिसके कारण जब अप shut down करने के भाद जब अब start करते हैं आपका system तो यह जो hypernate state को restore किया जाता है यहाँ पर booting time बचता है within minute आपका system ready हो जाता है तो यह जो fast startup का यही advantage जल्दी boot up हो जाता है आपका system क्योंकि यहाँ पर full shutout नहीं होता कुछ-कुछ device के जो driver से compatibility issues हा सकता है आज कल कोई भी system हो उस पर fast startup by default enable आता है अब यहाँ पर एक live example दिखाता हूं fast startup क्या होता है अगर आप shutout करने वाले हैं तो उससे पहले आपने task manager पर जाईए यहाँ पर performance tab के अंदर आप देख सकते हैं अब time अब कितना है आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है दस दिन से यह आप रहा है अभी तक यह नॉर्मल शटोन नहीं हुआ है चलिए शटोन करके देखते हैं शटोन होने की बाद ओन कीजी आपके system को उसकी बाद आकर जब आप task manager के अंदर देखते हैं तो आप time अभी भी दस दिन ही है मतलब full शटोन अभी तक यह नहीं हुआ अगर हमने शटोन प्रस किया तो भी फूल शटोन नहीं हुआ दोस्तों इसे करते हैं फास्ट आट अपको जो system खूल शटोन नहीं होता सिर्फ liproof dead पर मोड़ा जाता है अप इसे फूल शटो अउन करने का कोई तरीखा है क्या जी हाँ फूल शटोन करने का तरीका है जब आप शटोन करते हैं तो आपको प्रस करना चाहिए shift plus शटोन का जो बाटन है इसे क्लिक कीजिए, शिफ्ट प्रस करते हुए, आप शाटवन का जो बटन है, इसे क्लिक कीजिए, तब जाके आपको जो सिस्टम है, फुल शाटवन होगा, इसके अलावा एक और आप्शन है, रिस्टार्ट कर दीजिए, रिस्टार्ट करने पर भी यह जो fast startup का जो option है, आप सर्च करें, पावर ऑप्शन, पावर ऑप्शन के अंदर आप चुने, चूस वार्ट क्लोसिंग लिडर्स, यह जो ऑप्शन चुनन के बाद, यहां पर एक लिंग होता है, चेंज सेटिंग्स दाटर करनले अन अवेलिबल, इसे ग्लिक किया तो, fast startup को जो option है, एनेबल हो जाता है, यहां पर चेकबुक से, अगर आप चेक करते हैं, तो fast startup को जो option है, एनेबल हो जाता है, अन्चेक करते हैं, तो fast startup को जो option है, disable हो जाता है, ठ्यान प्रिक है, अब यह क्या है, hypernet state, fast startup के अंदर क्या होता है, freshly जो state है, windows का अभी, इसे completely hard disk पर save किया जाता है, 10 of करने की बाद भी, यहां पर कोई भी power consume नहीं होता, zero power consume होता है, तो दोस्तों यहां पर एक doubt आता है, क्या fast startup और hypernet यह दोनों same है, नहीं दोस्तों, fast startup और hypernet यह दोनों same नहीं है, hypernet के अंदर, जो कोई भी अभी open है, current state पर, including logged in user हो, open files हो, folders हो, applications हो, सबको hard disk के अंदर save कि जाता है, मगर fast startup के अंदर, अभी का जो frustrate है, system का, सर्फ इसे ही hard disk पर save किया जाता है, fast startup के अंदर, mostly, सारके सरस्सिस्टेम मेमरी को close किया जाता है, clear किया जाता है, उसके बाद ही, उसे hypernet state पर, mode जाता है, मतलब हो, जब own करते हैं, वापस on करते हैं, तो fast startup पर, जिल्द ही restore हो जाता है, as compared to hibernate, क्योंकि hibernate पर ज़्यादा programs, files, folders, यह सब restore करने का होता है, fast startup के अंदर, यह नहीं होता, जो freshly state था, सर्फ उसी को ही restore किया जाता है, मगर देखा जाए तो hibernate, एक अच्छा process है, क्योंकि, अगर आप चाते हैं, अभी का पूरा का पूरा state, उसी तरह ह यह save रहे, जब आप open करते हैं, आपका system, तो पूरा का पूरा उसी तरह ही restore हो, तो आपको करना चाहिए hibernate, अगर आप जल्दी boot up करना चाहते हैं, तो best option है, fast startup option, दोस्तों, अगला कुस्ट ने, क्या fast startup, यह जो feature है, आपको जो windows को जो updates हता है, इसे affect करेगा यह नहीं, जी हाँ, कुछ-कुछ case पर, windows का जो update से require करता है, full shutdown हो, अगर full shutdown चाहिए, windows update को, तो definitely, यह जो fast startup के कारण, यह update नहीं होता, वहाँ पर, लिखित पर आता है, update and then shutdown, यह जो option लिखित पर आता है, अगर आप यह जो option क्लिक करते हैं, तो ही, जो update आपने install किया है, reflect होगा आपका system चलिए देखते हैं, अगला question है, क्या fast startup आपका hard disk, HDD या SSD पर कोई भी असर करता है या नहीं, अगर आप SSD यूज़ करते हैं, तो fast startup को इधन असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि SSD पर बहुत ही जल्दी open हो जाता है आपका system, normal hard disk से 3-5 times ज्यादा fast होता है SSD, मगर यहाँ पर एक तो उतना ही उसका life काम होता है, यहाँ पर point है, अगर आप SSD पर ज्यादा write-up करते हैं, मतलब fast startup पर, hypernet state पर मोड़ा जाता है, तो आपको SSD पर write-up होता है, जिसके करण थोड़ा सा थोड़ा ही percentage आपको SSD के life कम होगा, अगर आप normal hard disk यूज़ करते हैं, तो definitely fast startup enable कर दीजे, क् यूज़ की normal hard disk है, SSD के comparison slower है, 3 to 5 times slower है, इसलिए आपको जल्दी boot करना है, आपको system को definitely fast startup को enable करना ही एक अच्छा option है, आज हमने इस वीडियो में देखा क्या है fast startup और इसका advantages, disadvantages क्या क्या है, इसका features क्या क्या है, क्या आपको SSD या Windows updates पर कोई भी issue करता है या नहीं, दोस्तों इस वीडियो में देना ही, वीडियो चला है तो लाइक करे, शेयर करे, डूस्तों में चैनल, अगर आपको कुछ बडावट है तो write in comment section, धैक जेहिंद, बदे मातरम